Hi friends, happy winter morning. Winter में तो वैसे होता है दिन छोटा एंड रात लंबी, बट सुबह ऐसा लगता है जैसे अभी सोए थे एंड इतनी जल्दी सुबह भी हो गई। आप लोगों को भी क्या विंटर में सुबह सुबह ज़्यादा नींद आती है मेरी तरह? देखिए देखिए, नहीं नहीं सुनिए, ये बर्ड्स की चर्पिंग, इनको कभी सुबह नींद ही नहीं आती है। चलिए अब इनको करने देते हैं चर्पिंग एंड हम फॉलो करते हैं अपना रूटीन। आजकल टैप वाटर इतना ठंडा आ रहा है, सो मैंने मिनी टब में लिया है थोड़ा गुनगुना पानी। हाँ, अब लग रहा है मॉर्निंग हो गई। फिर मैंने कर लिया ब्रश एंड मॉर्निंग में पानी पीना is must. फिर मैंने शांति से बैठ के पिया अ ग्लास ऑफ वाटर।
हाय, कैसे हो आप सब? सब लोग कहते हैं विंटर आ गया, बट मुझे तो बिल्कुल ठंडी ही नहीं लग रही। बाय the way, इस टियारा में मैं प्रिंसेस लग रही हूँ ना।
काफ़ी ठंडी है आज तो। वैसे तो टाइम है अभी फिटनेस का, बट पहले ले लेते हैं मज़ा उठ के सोने का।
जब तक दीदी सो रही है आप बताइए मैं कहाँ से आई हूँ, फिर मैं दीदी को जगाती हूँ। ये देखिए, दी is ready for fitness and yes, मैं आई हूँ फ्रॉम मिनीसो।
ठंडी भगाओ, इम्यूनिटी बढ़ाओ, मॉर्निंग मॉर्निंग में सेहत बनाओ। वैसे एक्सरसाइज करने का सबसे ज़्यादा मज़ा ना विंटर में आता है, क्योंकि हमें जो बहुत ठंडी लग रही होती है वो सुबह सुबह ही उठ जाती है एंड पूरे दिन कम ठंडी लगती है हमें। वैसे बहुत दिनों से आप लोग कह रहे हैं कि आप लॉन्ग व्लॉग्स को बहुत मिस कर रहे हैं, तो अभी बहुत सारे लॉन्ग व्लॉग्स तो आने ही वाले हैं, लेकिन स्टार्टिंग है winter morning to night routine से, क्योंकि सबसे ज़्यादा आप लोगों ने यही कहा था। एंड यस, अभी मैं बहुत सारे DIYs भी बनाने वाली हूँ, तो बहुत सारे DIY videos भी आने वाले हैं। लेकिन आपको कौन से DIYs ज़्यादा पसंद है वो कमेंट करके बताना, तो वो मैं पहले बनाऊंगी। सो फिटनेस तो मेरी ऑलमोस्ट होने आई है एंड अब मैं बात लेके हो जाती हूँ रेडी। रेडी होके सबसे पहले की मैंने पूजा as usual and mom is busy with her morning task. यहाँ पे बन रही है चाय गरम गरम, बट वैसे मेरा फेवरेट है बोर्नविटा, जो मैंने आज लिया आलू पोहा के साथ। एंड साथ साथ में मैं मम्मा को ये पूछ रही थी कि आज के ये वाले आउटफिट के साथ कौन सी वाली हेयर स्टाइल जाएगी। एंड यस, कुछ मैचिंग एक्सेसरीज भी तो आएगी वैनिटी में से, तो चलो वो एक्सेसरीज निकाल लेते हैं। सबसे पहले मैंने निकाली है कुछ नेकलेसेस जो इसके साथ मैच जा सकते हैं एंड उन सब नेकलेसेस में से I think ये क्लॉक वाला सबसे ज़्यादा मैचिंग होगा। एंड यस, ब्रेसलेट में से तो ये ही सबसे बेस्ट रहेगा। अब है ईयर टॉप्स की बारी, तो ईयर टॉप्स में से I think यही वाइट बेस्ट रहेगी। तो मैंने ये सारी एक्सेसरीज पहन ली और मम्मा ने मुझे यूनिक सी हेयर स्टाइल कर दी and I am ready. And जो नेकलेस है ना वो है फिफ्टी रुपीज़ वाला, जो रिसेंट परचेजेस में से है। वैसे आज के आउटफिट्स के अकॉर्डिंग आज की एसेसरीज कैसे लगी आपको? एंड ये क्या हो गया, मिनी रबर्स का पूरा पाउच नीचे गिर गया। सबसे पहले ये वापस फिल करके ऊपर रख लिया, फिर पूरे ड्रेसिंग टेबल को डिक्लटर कर लिया। एंड यस, ये है वो वाले DIY hair pin जो कल बनाई थी, आपको याद है ना? एंड यस, इसमें एक चार्म भी है एंड वो बनाई थी सिर्फ पर्ल्स एंड कावरीज से।
एंड बातों ही बातों में मैंने ड्रेसिंग टेबल क्लीन करना भी स्टार्ट कर दिया विथ अ माइक्रोफाइबर। एंड मैं ये सोच रही थी कि ये नेल पेंट भी ना काफ़ी अब निकल रही है तो आज वो भी चेंज करनी पड़ेगी। एंड मैं सोच रही हूँ क्विक नेल आर्ट ही कर लेते हैं कुछ, लेकिन अभी नहीं, वो तो आफ्टरनून को।
हेलो हेलो, अरे मैं ही बोल रहा हूँ मिनी रैबिट। एक बात बताइए, ये नेल पेंट में पेंट क्यों नहीं है?
एक्चुअली ये तो नेल पेंट नहीं, ये बस एक स्पॉन्ज है जो मेकअप का स्पॉन्ज है, लेकिन इसको शेप दिया है नेल पेंट वाला। अब बेड पर से सारे पिलोज को नीचे रख के मैंने घुमा लिया माइक्रोफाइबर। एक्चुअली पिलोज को नीचे इसलिए रख दिया क्योंकि उन पर डस्ट ना आ जाए। माइक्रोफाइबर घुमाने से एकदम माइक्रो डस्ट आ जाएगी माइक्रोफाइबर में एंड सब कुछ एकदम क्लीन क्लीन हो जाएगा।
हेलो अमेजियंस, पहचाना मुझे? इधर आइए, एक बात बताता हूँ। कितने दिन से दीदी कह रही है कि इसमें उसका फोटो रखेगी, फोटो रखेगी, लेकिन अभी तक कोई फोटो रखा ही नहीं है। तो मैं बोलता हूँ कि मेरा फोटो रख दे, वो भी एकदम क्यूट लगेगा ना।
अब पूरी बेडशीट को फिर से करनी है ऑर्गेनाइज। एक ट्रांजिशन करें, ये हो गई बेडशीट ऑर्गेनाइज। कैसा लगा ट्रांजिशन? एंड ये है organise look of the bed. वैसे ये जो साइकिल एंड स्कूटर वाले पिलोज है ना, वो तो मुझे इतने पसंद है एंड उनका कलर कॉम्बिनेशन भी कितना मस्त है। चलो अब स्टार्ट कर देते हैं पढ़ाई। आज सबसे पहले करेंगे राइटिंग वर्क एंड उसके बाद रीडिंग वर्क।
ओए सुनो सब, दी तो पढ़ाई कर रही है, आप सब क्या कर रहे हो? सब मज़े में? चलो अब मैं शांति से बैठ जाता हूँ, वरना दीदी बोलेगी डिस्टर्ब कर रहा है।
सो पाउच में से पेन लेके फटाफट लिखना स्टार्ट कर दिया। एक्चुअली आपका रनिंग पढ़ाई का टाइम क्या है? मतलब सुबह का, दोपहर का या इवनिंग का? मैं एवरीडे मॉर्निंग में तो पढ़ाई करती हूँ, लेकिन साथ साथ में कभी कभी इवनिंग में भी थोड़ा ज़्यादा टास्क होता है तो पढ़ाई करनी रहती है। एंड आज का राइटिंग का टास्क इज़ ओवर. अब भी लेते हैं लाइम जूस। एंड आपको पता है मैं कहाँ पे बैठ के पीने वाली हूँ? येलो टेडी के साथ येलो पफी पे बैठ के। एंड ग्लास में भी येलो येलो लेमन की स्लाइस है। लाइम जूस पी के फिर से स्टार्ट कर दी पढ़ाई। और साथ में खाने के लिए कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लिए एंड एक मिनी चॉकलेट। एंड सोफा पे काफ़ी अच्छी धूप भी आ रही थी तो साथ में सनरेज लेते लेते पढ़ाई की। एंड आपको पता है ड्राई फ्रूट्स एंड चॉकलेट में से मैं सबसे पहले खाती हूँ चॉकलेट एंड उसके बाद ड्राई फ्रूट्स खाती हूँ। Now it's lunch time. Lunch में है माय फेवरेट राजमा चावल एंड राइस विद टोमेटो के slice and butter milk, and वो भी एकदम फ्रोदी फ्रोदी बटर मिल्क। और अभी मैं मम्मा को वही बता रही हूँ कि इतनी फ्रोदी फ्रोदी बटर मिल्क काफ़ी मस्त है। फिर मम्मा ने पूछा राजमा कैसे बने हैं, तो मैंने कहा वो तो एज यूजुअल ऑसम ही है। ये है वेट नैपकिन एंड फिर ड्राई नैपकिन एकदम क्लीन करने के लिए। सो मम्मा किचन क्लीन करने के लिए रखते हैं दो नैपकिन, जिससे होता है किचन क्लीन बेहतरीन। एंड नाउ इट्स मुखवास टाइम। ये रहता है हमारा होममेड मुखवास। एंड देन लंच के बाद वॉक, एंड वॉक करते करते थोड़ा टॉक भी। और मैं सोच रही थी कि जो मैं नेल आर्ट करने वाली थी वो अभी कर लूँ। चलो तो सबसे पहले करते नेल पेंट को रिमूव, जिसके लिए यहाँ पे मैंने ऑलरेडी रिमूवर एंड कॉटन रख दिया है। एंड नेल पेंट रिमूव करते करते वो सोच रही थी कि कौन से दो कलर कॉम्बिनेशन वाले नेल आर्ट करूँ, क्योंकि जो मैं नेल आर्ट करने वाली हूँ उसमें आने वाले हैं दो कलर। तो ये दोनों कलर की नेल पेंट्स मैंने चूज़ की।
एंड सबसे पहले कर लिया वाइट का एक कोट, देन वो सूख जाए उसके बाद दूसरा कोट, एंड वो भी सूख जाए उसके बाद पिंक से आर्ट कर ली। एक्चुअली ना मुझे कुछ और टाइप की नेल आर्ट करनी थी, बट मैंने ये क्विक एंड ईजी वाले इसलिए कर ली क्योंकि इसके बाद करना है DIY जो मेरे माइंड में ऑलरेडी है, तो वो करने की मुझे काफ़ी जल्दी थी, इसलिए फटाफट नेल आर्ट करके मैं पहुंच गई DIY रूम। एंड आज का DIY हम करने वाला है ये वाले सुपर क्ले से। सुन के आपको भी मेरी तरह काफ़ी मज़ा आया ना, मुझे भी सुपर क्ले से DIY करने में बहुत मज़ा आता है। एंड आज हम बनाने वाले हैं हेयर क्लिप्स, तो ये हम पेस्ट करने वाले हैं हेयर क्लिप पर। एक्चुअली मेरे पास ना ब्लैक कलर की हेयर क्लिप्स की कुछ पेयर्स थी, बट मैंने सोचा उसको डिफरेंट डिफरेंट आउटफिट से मैच करने के लिए इसको कस्टमाइज़ करते हैं, क्योंकि ऐसे प्लेन हेयर क्लिप्स तो हमारे पास बहुत सारी होती है ना, तो हम अगर कुछ डिज़ाइंस बना लेंगे उसके ऊपर, आई I mean ऐसे कुछ क्ले से DIY करके पेस्ट कर देंगे तो वो हमारे डिफरेंट आउटफिट के साथ एग्जैक्टली मैच होगी। एंड बातों ही बातों में फर्स्ट वाला DIY तो बन भी गया, फिर फेविबॉन्ड की हेल्प से मैंने क्लिप पर पेस्ट कर दिया। एंड अब बारी है सेकेंड DIY बनाने की। तो ये रोलिंग करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वो जो टूल बॉक्स है ना मेरे पास, उसका लिड, क्योंकि उससे बहुत अच्छे से ये शेप हो रहा है। सो, मैंने इस तरह से थ्री डिफरेंट डिफरेंट कलर के राउंड्स बनाए। मुझे ग्रेडियंट इफेक्ट देनी थी तो मैंने सारे पिंक के शेड्स चूज़ किए एंड साथ में मैंने एक फोर्थ रेड वाला भी चूज़ किया था, लेकिन वो इसमें आ नहीं पाया, तो उससे ये वाली एकदम क्विक हेयर क्लिप बना ली। And last but not the least कुछ अमेजिंग सी हेयर क्लिप बनाए। सो मैंने इसको दे दिया रेक्टेंगल शेप एंड ये शेप देते देते ध्यान रहे कि कहीं पिन से छोटा वाला शेप ना बन जाए, क्योंकि मेरी हेयर क्लिप तो वैसे भी एकदम छोटी वाली है, लेकिन अगर आपके पास हेयर क्लिप जो बड़ी वाली है उसमें बना रहे हैं तो थोड़ा सा आपको बड़ा शेप देना पड़ेगा। फिर इस तरह से रैंडमली मैंने वाइट पेस्ट किया एंड कुछ डॉट्स बना लिए। So our fourth hair clip is also ready. तो है ना सुपर क्ले से बनाई हुई hair clip super easy and बनाने में तो सुपर इंटरेस्टिंग।
जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए आपकी इसमें से फेवरेट कौन सी वाली है। मुझे तो पिंक बहुत अच्छी लगी।
फिर मैं DIY करके नीचे आ रही थी तो मैंने देखा कि मॉम फ्रूट्स को निकाल रहे हैं प्लेट्स में। देख के मुझे आया एक आइडिया, तो मैंने इसमें भी कुछ DIY किया। तो मैं बना रही हूँ कोकोनट ट्री, जो बनाने में डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट्स मैंने यूज़ किए, जैसे कि grapes, banana, strawberries, pomegranate, kiwi, oranges. तो हमारी कोकोनट ट्री वाली फ्रूट डिश रेडी हो गई है। कैसी लगी आपको मेरी डिज़ाइन? इसमें सबसे क्यूट ना मुझे ये ग्रीन वाली ग्रेप्स लग रही है। फिर वो फ्रूट डिश में से हमने फ्रूट्स खाए एंड निकल गए बाहर। तो हमें थोड़ा सा काम था, सबसे पहले वो तो फिनिश कर दिया, फिर हम गए जिंक लंदन में। एक्चुअली कुछ शॉपिंग करने का तो प्लान नहीं था, इसलिए कर ली विंडो शॉपिंग। एंड यहाँ पे ना क्लोथ्स में काफ़ी डिफरेंट वैरायटीज तो थी ही, लेकिन डिज़ाइंस भी काफ़ी मस्त मस्त थी। आज का तो डे है सिर्फ विंडो शॉपिंग का यहाँ पे, लेकिन जब हम यहाँ से शॉपिंग करेंगे तो आपसे ज़रूर शेयर करेंगे। वैसे आप भी हमारे साथ ये डिसाइड करते जाइए कि हम जो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट क्लोथ्स या आउटफिट्स देख रहे हैं उसमें से कौन सा हमें बाय करना चाहिए, मतलब कौन से आउटफिट्स बहुत अच्छे लगेंगे। और एक मज़ेदार बात बताऊँ, यहाँ पे ना सैटरडे संडे 50% ऑफ चल रहा है, तो हम सोच रहे हैं क्यों ना संडे फिर से आए यहाँ पे।
तो वो है सिर्फ इस सैटरडे संडे के लिए। एंड ये वीडियो तो हमने सैटरडे बनाया, तो आप देख रहे हैं संडे। तो जल्दी जल्दी कमेंट करिए, मैं पढ़ ही रही हूँ कि जब हम संडे को यहाँ जाएंगे तो क्या क्या बाय करें। फिर देखिए यहाँ पे हमने कुछ एक्सेसरीज, तो यही तो है डिस्काउंट का कमाल। विंडो शॉपिंग से बन गया शॉपिंग का प्लान। एक्चुअली एकदम कंफर्म नहीं है हाँ, लेकिन कल हम जाएंगे तो व्लॉग में ज़रूर शेयर करूँगी। फिलहाल चलते हैं गार्डन वॉक करने के लिए। वैसे आपको याद है ना, मेरे जो न्यू ईयर रिजोल्यूशंस मैंने आपके साथ शेयर किए थे, उसमें एक ये भी था कि मैं एक्सरसाइज में तो रेगुलर हूँ ही, लेकिन वॉक में नहीं हूँ। तो अब से वॉक में भी मुझे रेगुलर रहना है। फिर से वॉक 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 एंड मम्मा के साथ टॉक। सो अब मैं ट्राई करूँगी कि मम्मा के साथ मैं रोज़ इवनिंग वॉक करने जाऊँ। अब हम पहुँच गए घर। घर पे आके सबसे पहले क्या करेंगे? ऑफ कोर्स बाहर से आए हैं तो सबसे पहले करेंगे hand wash and we must keep ourselves hydrated. So पानी पीना नहीं है भूलना। आज का पढ़ाई का टास्क थोड़ा सा लंबा था तो सुबह ही सब कुछ कंप्लीट नहीं हो पाया, इसीलिए इवनिंग में भी थोड़ी सी पढ़ाई कर ली। चलो अब कर लेते हैं एक इंटरेस्टिंग टास्क, जो है डांस के वीडियो शूट करना। एक्चुअली अभी तो इसमें म्यूट रखा है, लेकिन ये विथ म्यूजिक आने वाला है Riya's Amazing Dance World में। एंड इंटरेस्टिंग बात कि वो आज ही आने वाला है। And now it is T M K O C time, जो है माय फेवरेट शो। ये चल रही है डिनर प्रिपरेशंस। क्या आप गेस कर सकते हैं डिनर में क्या बनने वाला होगा? यस, डिनर में बन रहे हैं मेथी के थेपले, जो है एकदम विंटर स्पेशल, एंड साथ में थोड़ी सी स्पाइसी पोटैटो की सब्जी भी है। तो गर्मा गर्म मज़ेदार डिनर करके मैंने कर लिया थोड़ा सा वॉक। चलो अब खेलते हैं कुछ गेम्स विथ मॉम। सो आज मैं ले रही हूँ कलर ट्रैप गेम। अगर ये गेम के बारे में बात करें तो ये गेम है कुछ ऐसी जिससे बढ़ती है हमारी मेमोरी। फिर मैंने लिख ली डेली डायरी। वैसे आप लोग कभी-कभी पूछते हैं कि हम डेली डायरी में क्या लिख सकते हैं, तो मैं तो लिखती हूँ आज के दिन की मेमोरीज, देन मुझे क्या-क्या करना है, हम और भी बहुत कुछ लिख सकते हैं। अब खा लेते हैं विंटर स्पेशल डेजर्ट, जो है कैरेट हलवा। एक्चुअली स्किन केयर आज सुबह ही करनी थी, लेकिन छोटा सा नैप आ गया तो फिर रह गई, इसीलिए अब कर लेती हूँ। सो आलमंड एंड हनी से ना काफ़ी मस्त रहता है, इसीलिए आलमंड एंड हनी लिया स्किन केयर में। एंड जब तक ये सूख रहा है तब तक आप लोगों की कमेंट्स पढ़ी। And thank you so much for your pretty pretty and amazing comment. रात को ब्रश करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड अब मम्मा मुझे अप्लाई करके दे रहे हैं DIY hair oil. इतना मज़ा आ रहा है ना, मुझे तो नींद आने भी शुरू हो गई। सो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, बाय।